हेलो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम अब आगे कंटिन्यू करने वाले हैं NUMERICAL EXERCISE PROBLEM 1.11। ओके, तो लेट्स सी प्रॉब्लम नंबर 1.11। ठीक है, तो 1.11 की बात कर रहे हैं बच्चों, 1.10 तक डिस्कस कर रखा था पिछले लेक्चर में। तो 1.11 क्या कह रहा है, a polythene piece rubbed with wool is found to have a negative charge of this. मतलब ये पॉलीथीन पीस है और ये वूल है, ठीक है। तो पॉलीथीन को वूल के साथ जब रब कराया जा रहा है तो कह रहा है is found to have a negative charge of three into ten power minus seven coulomb. यानी कि पॉलीथीन पर जो चार्ज आ रहा है क्यू इज इक्वल टू आ रहा माइनस का three into ten to the power minus seven coulomb. Got this. फिर कह रहा है आपसे एस्टिमेट, ए पार्ट में कह रहा है estimate the number of electron transferred, यानी कि एन कैलकुलेट करना है, और कह रहा from which to which, from which to which, मतलब किससे किस पर इलेक्ट्रॉन चार्ज ट्रांसफर हो रहे हैं। तो ध्यान देना, जो निगेटिवली चार्ज बन रहा है, ये निगेटिवली चार्ज हो रहा है तो ये पॉजिटिवली चार्ज हो रहा है, जिस पर निगेटिवली चार्ज हुआ उस पर इलेक्ट्रॉन आते हैं। यानी कि इस केस में आप देखेंगे तो जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहा है एन, वो कहाँ से कहाँ जा रहा है, वो वूल टू पॉलीथीन जा रहा है। बोलो बात समझ आ गई बच्चों। अब कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो, इसके लिए फार्मूला बताया गया Q is equal to N E, जिसे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज कहते हैं। तो यहाँ पर एन इक्वल टू क्या आ जाएगा, Q अपान ई। क्यू कितना दिया बच्चों, three into ten power minus seven, और इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, one point six into ten power minus nineteen coulomb. ठीक है, तो देखो ये ऊपर आकर के यहाँ डेसिमल हटाओगे ये हो जाएगा थर्टी इंटू ये ten to the power nineteen ऊपर आएगा और सेवन चला जाएगा तो ट्वेल्व आ जाएगा और अपान में सिक्सटीन आ जाएगा। क्लियर है बच्चा लोग। इसको टू से डिवाइड करो, फिफ्टीन जा हो गया, एट टाइम्स चला गया। अब आप क्या करो, एन इक्वल टू इसको हम कर लेते हैं, सपोज दैट फिफ्टीन बाई एट इंटू टेन की पावर ट्वेल्व डिवाइड कर दो तो कितना जाने वाला है, आप देखेंगे एट वन जा एट, रिमेनिंग कितना बचा सेवन, सेवेंटी हो गया, एट एट जा सिक्सटी फोर हो गया, फिर कितना बचेगा सिक्स बचेगा, सिक्स का सिक्सटी हो गया, फिर एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स हो गया, फिर बचेगा फोर फोर्टी हो गया, फिर आप देखेंगे एट फाइव जा फोर्टी, ठीक है, इंटू टेन की पावर ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि इतने इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हो रहे हैं किससे, वूल से पॉलीथीन पर जा रहे हैं। क्लियर है बात। तो ये आ गया एन की वैल्यू, ये पहले पार्ट का आंसर हो जाता है। ठीक है, सेकेंड पार्ट की बात करें बच्चों तो सेकेंड पार्ट में आपसे क्या कह रहा था, बी पार्ट में कह रहा है is there a transfer of mass from wool to polythene. तो कह रहा है is there A transfer of mass from wool to polythene, from wool to polythene. अगर आप ध्यान दे पाए तो पहले पार्ट का आंसर भी देखो यहाँ पर इस प्रश्न में छिपा हुआ है, क्योंकि इसमें कह रहा है वूल टू पॉलीथीन और हमने भी बताया था कि वूल टू पॉलीथीन ही जा रहा है, ठीक है। तो ध्यान देना, चूंकि electron has some mass, electron का मास कितना होता है आपने पढ़ रखा है, इसको पढ़ाना आपने सभी, <coughs> ठीक है। तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, जब एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहा है तो कुछ मास भी ट्रांसफर होगा, तो आप कहेंगे yes some mass will be getting transferred, कुछ ना कुछ मास भी वहां पर ट्रांसफर हो रहा होगा। एक इलेक्ट्रॉन के मास से हम प्रोडक्ट करा देंगे इस संख्या से, तो पता चल जाएगा कुल कितना मास ट्रांसफर हो गया। <laughs> गॉट दिस। आइए नेक्स्ट आते हैं एक्सरसाइज प्रॉब्लम 1.12 पर। तो बच्चों 1.12 डिस्कस करते हैं, ध्यान से समझेंगे। इसमें आपसे कह रहा है दो पार्ट है, तो पहले हम पहला पार्ट ए डिस्कस करते हैं। इसमें कह रहा है two insulated charge copper sphere A and B have their centre separated by distance of 50 centimetre, यानी कि दो ऐसे स्फेयर्स हैं ए और बी, इनके जो सेंटर्स हैं, अगर ये ए है ये बी है, तो इनके सेंटर्स कह रहा है 50 सेंटीमीटर अपार्ट हैं एक दूसरे से, ठीक है। फिर आपसे कह रहा है what is the mutual force of electrostatic repulsion if the charge on each is 6.5 into ten power minus seven coulomb. मतलब जो ए पर चार्ज है क्यू ए, वो कितना दे रहा है बच्चा लोग, 6.5 into ten power minus seven coulomb, और बी पर भी यही चार्ज दे रहा है 6.5 into ten power minus seven coulomb. तो कह रहा है इनके बीच फोर्स ऑफ रिपल्सन कितना होगा, यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एफ पूछा जा रहा है, ठीक है। इसी में कह रहा है आपसे the radii of A and B are negligible compare to the distance of separation, मतलब जो रेडियस ऑफ ए है और जो रेडियस ऑफ बी है, ठीक है, ये दोनों ही जो हैं वो निग्लेजिबल है इन रेफरेंस ऑफ आर, ठीक है। तो ध्यान देना, कुछ नहीं करना बच्चों, इसमें हमें सिंप्लीफाई करना, क्यू वन पता है, क्यू टू पता है, आर को हम मीटर में लिख लेंगे 50 सेंटीमीटर है, इसे हम लिख सकते हैं five into ten power minus one metre. चलिए फार्मूला लगाते हैं, F equal to nine into ten to the power nine, Q one मतलब क्यू ए, क्यू टू मतलब Q B upon R square. Values रखते हैं बच्चे लोग, nine into ten to the power nine, Q A दे रहा six point five into Q B भी है सिक्स पॉइंट फाइव इंटू, और दोनों की पावर्स को एक साथ लिख देता हूँ तो टेन पावर माइनस फोर्टीन हो गया, और अपान में आर स्क्वायर यानी कि फाइव इंटू फाइव हो गया, into ten power minus one का स्क्वायर तो टेन पावर माइनस टू हो गया। Got this. Ten power minus two से ये कटेगा, टेन पावर माइनस ट्वेल्व बचेगा, ठीक है। इस फाइव से काट दो, वन पॉइंट थ्री आ जाएगा। क्लियर है बात। और तो कुछ कट नहीं रहा बच्चा लोग, तो देखो क्या बच रहा है, मल्टीप्लाई करा दो, थर्टीन नाइन जा वन हंड्रेड सेवनटीन, वन हंड्रेड सेवनटीन यानी कि eleven point seven upon five बच रहा है, इंटू में टेन पावर माइनस ट्वेल्व और नाइन तो माइनस का थ्री बच रहा है। क्लियर है? इसको डिवाइड कर दो, फाइव टू जा टेन हो गया, डेसिमल लगा, फिर आ जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन, बचेगा फाइव फोर जा, इंटू में ten power minus three newton, तो इतना आ गया न्यूटन का फोर्स ऑफ रिपल्सन आ गया। क्लियर है? So this is the answer for part A. Got this बच्चा लोग? बी पार्ट में क्या कह रहा बच्चों, कह रहा what is the force of repulsion if each sphere is charged double the above amount and the distance between them is halved. ठीक है, तो ध्यान देना है, कह रहा अगर इनके चार्जेस डबल कर दिए जाए और डिस्टेंस को हाफ कर दिया जाए, यानी कि अब क्यू ए क्यू ए नहीं रहेगा, क्यू ए डैश हो गया, और ये कितना हो गया, ट्वाइस ऑफ क्यू ए हो गया। इसी तरह से Q B dash twice of Q B हो गया, और बच्चा लोग जो आर डैश है वो क्या कर दिया गया आपका, पहले से हाफ कर दिया गया, नहीं यानी कि हाफ ऑफ आर कर दिया गया। तो आइए सॉल्व करते हैं। न्यू फोर्स कितना हो जाएगा, एफ डैश ये हो जाएगा, अगर देखा जाए बच्चों तो ये फोर्स हो जाएगा आपका K Q A dash Q B dash upon R dash का स्क्वायर। तो के को एज इट इज रखते हैं, क्यू ए डैश की जगह हमने रख दिया टू क्यू ए और इंटू में टू क्यू बी और अपान में हाफ आर का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चा लोग, तो ध्यान देंगे एफ डैश आ जाएगा टू टू जा फोर हो गया, तो four Q A Q B, ठीक है, के अपान में ये हाफ का स्क्वायर वन बाई फोर हो गया और इंटू में आर स्क्वायर। तो ये पूरा तो इनिशियल फोर्स हो गया और फोर ऊपर चला गया तो सिक्सटीन टाइम्स ऑफ एफ आ जाएगा, यानी अब जो फोर्स होगा वो पहले का सिक्सटीन टाइम्स हो जाएगा। तो इसमें अगर हम सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करा दें तो न्यू फोर्स कितना हो जाएगा बच्चा लोग, ये अपन को पता चल जाएगा। गॉट दिस, आई थिंक समझ में आ गया होगा। तो ये आ गया बच्चे लोग, जो एफ डैश आया वो आ गया सिक्सटीन टाइम्स, क्लियर है? तो वो आ गया आपका sixteen times. Am I clear? तो इतनी बात समझ में आ जानी चाहिए बच्चा लोग, ठीक है। तो सिक्सटीन टाइम्स हो जाता है, पहले का सिक्सटीन टाइम्स हो गया, ठीक है बच्चों। तो ध्यान देंगे इस बात को, थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे हम लोग। सिक्सटीन टाइम्स हो जाएगा। थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया सेटअप, हल्का सा, परेशान नहीं होंगे, बस जस्ट अ मिनट। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम आते हैं अब हम। नेक्स्ट प्रॉब्लम नंबर 1.13 की बात करेंगे हम लोग बच्चों। तो चलिए देखते हैं।
बच्चों 1.13 की बात करते हैं अब हम लोग, ध्यान देंगे। 1.13 प्रॉब्लम क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है बच्चों आपसे कि figure 1.30 shows tracks of three charge particles in uniform electrostatic field. तो पहले बना लेते हैं डायग्राम जरा। इस तरह से दो प्लेट्स दी गई थी, ये प्लेट निगेटिवली चार्ज है और ये पॉजिटिवली चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड डाउनवर्ड है, ठीक है। तो चार्ज पार्टिकल कुछ दिए जा रहे हैं, एक चार्ज पार्टिकल दिया गया ऐसे जा रहा है, दूसरा चार्ज पार्टिकल ऐसे दिया जा रहा है, ये जा रहा है, और तीसरा चार्ज पार्टिकल दिया गया है जो ऐसे आकर के ऐसे जा रहा है। ये थ्री है, ये टू है और ये क्या है, वन है, ठीक है। इस तरह से इनके पाथ शो किए गए हैं। क्लियर है बच्चा लोग, ठीक है। अब आपसे क्या कह रहा है, give the signs of the three charges, इन तीनों चार्जेज के साइन बताने हैं। ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, ऐसा क्वेश्चन में प्रोवाइडेड है, ठीक है। फिर कह रहा है which particle has the highest charge to mass ratio, यानी कि चार्ज टू मास रेशियो किसका ज़्यादा है, यानी कि क्यू बाई एम पूछा जा रहा है। क्लियर है बच्चों। तो पहली बात तो देखो, अपोजिट नेचर एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। इधर पॉजिटिव चार्ज है तो वन और टू ऊपर की तरफ जा रहे हैं, इसका मतलब ये इसके विपरीत चार्ज वाले थे, यानी कि one and two are negatively charge, इनका साइन का चार्ज कैसा है, निगेटिव है, और थ्री चूंकि निगेटिव की तरफ आ रहा है <coughs> तो थ्री की चार्ज कैसा हो गया, पॉजिटिव। ये तो पहले पार्ट का आंसर हो गया। फिर अब चार्ज टू मास रेशियो निकालना है। बच्चों ध्यान दो, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ होगा, डाउनवर्ड होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, और इन पार्टिकल्स के कुछ ना कुछ मास होंगे। जैसे अगर ये इलेक्ट्रॉन है तो ये प्रोटॉन होगा, इनका मास होगा। जैसे ही आ रहा होगा तो इस पर एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा होगा। फोर्स का फार्मूला आप सभी जानते हैं, क्यू इंटू ई लग रहा है, ठीक है। तो क्यू इंटू ई लग रहा है, इसका मतलब ये हो गया, आप ध्यान देंगे कि इन दो पार्टिकल्स पर जो फोर्स लग रहा है वो ई इंटू ई के बराबर लग रहा है, और एफ की जगह पर क्या होता है, mass into acceleration, E into E हो गया। तो एक्सिलरेशन कितना आ रहा है, E into E upon M आ रहा है। क्लियर है बच्चों, ये बात समझ में आ गई। अब हम देखेंगे कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से इसमें डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, ये वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट कितना हो जा रहा है, ये हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो ध्यान देना है, हम लोग जानते हैं एक्सप्रेशन एस इक्वल टू होता है बच्चों U T plus half A T square, ठीक है। तो एस की जगह पर हम मान लेते हैं ये डिस्टेंस कुछ एक्स चल रहा है और ये वाई डिस्टेंस है, तो वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये तो जीरो हो गया क्योंकि initial velocity in vertical direction zero है, तो हाफ हो गया, ए की जगह पर E into E upon M रख लिया और इंटू में क्या है टी स्क्वायर। बोलो बात समझ में आ रही।
क्लियर है? तो अगर हम ध्यान दें तो ये जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है बच्चा लोग, y इक्वल टू आ जाएगा half E upon M upon E आ गया और इंटू में टी स्क्वायर। बोलो बात समझ में आ रही है? तो कुल मिलाकर के अगर हम ध्यान दें तो आप देख पा रहे हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट है y है वो inversely proportional to M upon E, ठीक है। लेकिन आपसे क्या पूछ रहा है, चार्ज अपान मास रेशियो, यानी कि ई अपान एम किसका ज़्यादा है, तो ई अपान एम की डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इसको हम नीचे नहीं लाते हैं, ई को ऊपर रखते हैं। तो अगर देखा जाए तो ई अपान एम के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी कि जिसका वाई ज़्यादा होगा उसका ई अपान एम भी ज़्यादा होगा। तो हम कह सकते हैं कि पार्टिकल थ्री के लिए जो ई अपान एम है वो क्या है, ज़्यादा है। क्लियर हो गई बात सभी को, समझ आया बच्चा लोग? So this is the answer for this question. Okay, let's come on the next problem. अगली प्रॉब्लम पर आते हैं हम लोग बच्चा लोग, नेक्स्ट प्रॉब्लम पर ध्यान देंगे, वन पॉइंट वन फोर पर आते हैं अब। तो एक्सरसाइज प्रॉब्लम वन पॉइंट वन फोर ध्यान देंगे क्या कह रहा है इसमें। कह रहा है consider a uniform electric field E equal to दे रहा बच्चों, ये दे रहा आपको वेक्टर ई दिया गया है three into ten to the power three, three into ten power three I cap newton per coulomb field दे दिया गया है। फिर ए पार्ट में पूछ रहा है कि what is the flux of this field through a square of ten centimetre on a side whose plane is parallel to Y Z plane, Y Z plane, ठीक है। तो हम मानते हैं बच्चा लोग ये एक्स है, ये वाई है, ये जेड है, ठीक है। तो इसमें कह रहा है इसका जो साइड है, वन साइड है, उसका जो प्लेन है वो वाई जेड के पैरेलल है, यानी कि ये होगा, ऐसा होगा, यहाँ पर है ये, ठीक है। और जो फील्ड दे रहा है हमें वो किस एक्सिस के अलॉन्ग दे रहा है, एक्स एक्सिस के अलॉन्ग दे रहा है आपसे। तो कह रहा है इससे रिलेटेड फ्लक्स कितना पास हो रहा होगा। तो बच्चों ध्यान दो, इसका जो एरिया वेक्टर होगा वो इधर ही होगा, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड ई ए हो गया और एरिया वेक्टर भी इधर ही हो गया। तो ऐसी कंडीशन में थीटा क्या हो गया, जीरो डिग्री हो गया। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फार्मूला आपने क्या पढ़ा, ई ए कॉस थीटा पढ़ रखा है बच्चों, ठीक है। तो एरिया वेक्टर कितना हो जाएगा, दस सेंटीमीटर साइड दे रहा है तो हो जाएगा हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि hundred into ten power minus four metre square, यानी कि ten power minus two metre square I cap, ठीक है। ये एरिया वेक्टर हो गया। तो थीटा जीरो डिग्री हो गया यहाँ पर। ऐसी कंडीशन में ई दे रहा three into ten to the power three और एरिया आ गया बच्चों टेन की पावर माइनस टू और कॉस जीरो डिग्री, कॉस जीरो की वैल्यू वन, तो जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स आया इस केस में वो आ गया आपका थ्री इंटू टेन की पावर वन, यानी कि आ गया thirty newton metre square per coulomb. ये बच्चा लोग पहले पार्ट का आंसर आ गया ए का, ठीक है। बी पार्ट की बात करते हैं।
बी पार्ट में कह रहा आपसे what is the flux through the same square if the normal to its plane makes a 60 degree angle with X axis. यानी कि कह रहा है इस बार अगर ये नॉर्मल जो है एरिया वेक्टर का जो नॉर्मल है, यानी कि एरिया वेक्टर जो है वो 60 डिग्री बनाने लगे तो फ्लक्स कितना होगा। तो फिर से फाई ई का फार्मूला लगेगा ई ए कॉस 60 डिग्री। तो ई ए की वैल्यू तो बेटा इतना आ रहा था, देखो यही लिख लेते हैं थ्री इंटू टेन की पावर वन और इंटू में कॉस 60, तो कॉस 60 कितना हो जाता है, जो साइन 30 होता है यानी हाफ, तो ये आ जाएगा बच्चों 15 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम। ये आ गया पार्ट बी का आंसर। क्लियर है? So this is the solution for problem number 1.14। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों एक्सरसाइज प्रॉब्लम 1.15 की बात करने वाले हैं हम लोग, 1.15 की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल चैप्टर स्टार्ट करेंगे बच्चों, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। उससे पहले आपको ये पूरा एक्सरसाइज क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब हम बात करेंगे बच्चों 1.15। तो एक्सरसाइज प्रॉब्लम 1.15 ध्यान देंगे बच्चों क्या कह रहा है। What is the net flux of the uniform electric field of exercise 1.14, यानी कि इसी की बात कर रहा है। यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड कितना दिया था हमने, three into ten to the power three I cap newton पर, न्यूटन पर कूलम दिया हुआ है, ठीक है। अब आपसे कह रहा है through a cube of side 20 centimetre, यानी कि क्यूब का साइड 20 सेंटीमीटर दे दिया, जिसे two into ten power minus one metre लिख सकते हैं हम लोग। Oriented so that its faces are parallel to the coordinate planes. इसके जो फेसेस हैं वो कोऑर्डिनेट प्लेन्स के पैरेलल हैं। ओके बच्चों, तो थोड़ा सा ये पॉज हो गया था, ठीक है। तो यहाँ से देखेंगे, ये सेटअप था आपसे, इलेक्ट्रिक फील्ड दिया था, साइड दिया हुआ था, फ्लक्स पूछ रहा था, ठीक है। तो देखो जितना फ्लक्स यहाँ से एंटर कर रहा है उतना फ्लक्स यहाँ से एग्जिट आउट हो रहा है, तो हमने कहा था नेट फ्लक्स जीरो हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था 1.16। तो 1.16 में आपसे कह रहा था कि जो ब्लैक बॉक्स है indicates that the net outward flux through the this, तो फ्लक्स आपका इतना दे रखा था, तो आपसे कह रहा था अंदर चार्ज कितना है, तो सीधा हमने फार्मूला लगाया phi equal to this, solve कर दिया तो इतना चार्ज आ गया। बी पार्ट में कह रहा है कि अगर ऐसा माना जाए कि नेट आउटवर्ड फ्लक्स जीरो हो जाए तो उसके अंदर का चार्ज कितना था। तो बच्चों ध्यान देना है, जब भी फ्लक्स जीरो होगा इसका मतलब इनसाइड का चार्ज, नेट चार्ज क्या है, जीरो है। क्लियर है बात। फिर हम प्रॉब्लम 1.17 की बात कर रहे थे।
क्यू आपको गिवन था, एक स्क्वायर प्लेट थी, इससे पाँच मीटर की दूरी पर यहाँ पर कोई चार्ज ये रखा गया था, तो कह रहा था इससे निकलने वाला फ्लक्स कितना होगा एक फेस से, ठीक है। तो बच्चों एक फेस से निकलने वाला फ्लक्स जो आएगा, इसके लिए पहले हम टोटल फ्लक्स निकालेंगे, क्यूब से इतना आ जाएगा, और <coughs> सॉरी फिर चूंकि एक फेस से फ्लक्स निकालना बच्चों तो इसका वन बाई सिक्स कर देंगे तो हमें टोटल फ्लक्स पता चल जाएगा। Got this. Now come to the problem number 1.18। कह रहा बच्चों कि a point charge causes an electric flux this, यानी कि फ्लक्स दे रहा है माइनस का one into ten to the power three newton metre square per coulomb दे रखा है, to pass through a spherical Gaussian surface of ten centimetre radius centred on the charge, ठीक है। तो कुल मिलाकर के जो गॉसियन सरफेस है, स्फेरिकल गॉसियन सरफेस है, उसका जो रेडियस दे दिया बच्चों वो आपको दे रखा है हंड्रेड नहीं बल्कि टेन पॉइंट जीरो सेंटीमीटर, यानी कि one into ten power minus one metre दे दिया है, ठीक है। तो ए पार्ट में कह रहा आपसे if the radius of the Gaussian surface were doubled how much flux would pass through the surface, ठीक है। तो बच्चों ध्यान दो, अब भी जो फ्लक्स होगा वो वही रहेगा जो पहले था, क्योंकि ये रेडियस इंडिपेंडेंट होता है, रेडियस इंडिपेंडेंट होता है, गॉसियन सरफेस के शेप एंड साइज पर फ्लक्स डिपेंड नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ उसके अंदर के इंक्लोज अमाउंट ऑफ चार्ज पर डिपेंड करता है। बी पार्ट में कह रहा है what is was the value of point charge. तो पॉइंट चार्ज के लिए पहले फ्लक्स का फार्मूला आप जानते हैं, one upon epsilon naught times Q. तो यहाँ से क्यू जो होगा बच्चों वो एप्सिलॉन नॉट टाइम्स फ्लक्स हो जाएगा, यानी कि क्यू इक्वल टू आ जाएगा eight point eight five into ten power minus twelve into में फ्लक्स की वैल्यू ये दे रखा है टेन की पावर थ्री, तो ये आ गया बच्चा लोग eight point eight five into ten की पावर माइनस नाइन कूलाम, यानी कि इतना अमाउंट ऑफ चार्ज उस गॉसियन सरफेस के अंदर था। गॉट दिस, समझ आ गया होगा यहाँ तक, कोई कंफ्यूजन क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रॉब्लम नंबर 1.20 पर आते हैं बच्चों, सॉरी 1.19 पर आएंगे पहले, नहीं ठीक है। ये जो था प्रॉब्लम नंबर 1.19 मैंने डिस्कस कर दिया और एक प्रॉब्लम आपका छूट गया है अगर देखा जाए तो। आ, कहने का मतलब बच्चों ये जो था आपका ये हो गया 1.18, ये हो गया 1.19 और 1.18 मैंने छोड़ दिया, उसको मैं अभी डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है बच्चा लोग।
तो ध्यान देंगे प्रॉब्लम नंबर 1.18 पहले डिस्कस करते हैं। इसमें कह रहा है बच्चों point charge of 2 microcoulomb, यानी कि क्यू दे रहा है टू म्यू सी, यानी कि two into ten power minus six coulomb हो गया है। At the centre of cubic Gaussian surface 9 centimetre edge, तो ये 9 सेंटीमीटर दे दिया, ये क्यूब है, इसकी एज जो है वो 9 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है। तो इसकी एज जो है 9 सेंटीमीटर दे रहा है और ये इसके सेंटर पर इतना अमाउंट ऑफ चार्ज है, ठीक है। तो what is the net electric flux through the surface, तो सरफेस से निकलने वाला नेट इलेक्ट्रिक फ्लक्स बताना है। बहुत ही आसान है बच्चों, one upon epsilon naught times Q लगाना है, तो one upon eight point eight five into ten power minus twelve हो गया और क्यू जो है two into ten to power minus six हो गया। इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, जो आएगा वही इसका आंसर आ गया newton metre square per coulomb. Got this. अब हम बात करेंगे एक्सरसाइज प्रॉब्लम 1.20, ठीक है बच्चों। तो 1.20 क्या कह रहा है, a conducting sphere of radius 10 centimetre, तो इस तरह का एक 10 सेंटीमीटर रेडियस का कंडक्टिंग स्फीयर हो गया, 10 सेंटीमीटर हो गया, सेंटर यहाँ पर हो गया, ठीक है। हैज एन अननोन चार्ज, इसका जो चार्ज है वो अननोन है, ठीक है। फिर कह रहा है if the electric field 20 centimetre from the centre of the sphere, इससे 20 सेंटीमीटर की दूरी पर किसी पॉइंट पी पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड दे रहा है बच्चों वो आपको दे रहा है 1.5 into ten to the power three newton per coulomb है। तो आपसे कह रहा है एंड पॉइंट्स रेडियली इनवर्ड, और फील्ड की डायरेक्शन क्या है, रेडियली इनवर्ड है। तो आपसे कह रहा है what is the net charge on the sphere, यानी कि ऊपर चार्ज कितना वो पूछा जा रहा है। देखो फील्ड इनवर्ड है, इसका मतलब चार्ज का नेचर कैसा है, निगेटिव है, ठीक है बच्चों। और आपको बता रखा कि outside the conducting sphere it behaves like a point charge, ये पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करता है। तो इसमें फार्मूला लगेगा E equal to K Q upon R square, यानी कि E equal to nine into ten to the power nine, Q आपको निकालना है और ई की वैल्यू गिवन है 1.5 point five into ten to power three. Okay बच्चों, तो यहाँ पर हम वैल्यू रख देते हैं और उसके बाद इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ये पूरा सॉल्व करते हैं तो आपका क्यू आ जाता है इतना कूलम, या फिर इसे हम लिख सकते हैं 6.67 नैनो कूलाम भी लिख सकते हैं। क्लियर है। इसके बाद नेक्स्ट प्रॉब्लम पढ़ते हैं। प्रॉब्लम नंबर 1.21 में क्या कह रहा है बच्चों, uniformly charge conducting sphere of 2.4 metre diameter दे रखा है, तो रेडियस आ गया 1.2 मीटर।
इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी गिवन है, सिग्मा इसको हमने कूलाम पर मीटर स्क्वायर में बदल लिया। अब चार्ज पूछ रहा था तो सिग्मा इंटू ए लगा दिया। स्फीयर की surface area four pi r square होती है, इसमें वैल्यू रखकर सॉल्व कर देंगे तो फ्लक्स पता चल जाएगा, ठीक है। और इसी में आपसे कह रहा था what is the total electric flux leaving the surface of the sphere, तो फ्लक्स निकालने के लिए one upon epsilon naught times Q कर देंगे, क्यू की ये वैल्यू रख देंगे, सॉल्व कर देंगे तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा। ओके बच्चों, अब दो प्रॉब्लम और हैं, इनको भी डिस्कस कर लेते हैं। अब बात हम करते हैं 1.22 प्रॉब्लम की बात, ठीक है बच्चा लोग। तो लेट्स सी, तो देखो बच्चों हम बात कर रहे हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज प्रॉब्लम 1.22, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, an infinite line charge produces a field of nine into ten power four newton per coulomb, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया आपको nine into ten to the power four newton per coulomb at a distance of two centimetre. तो आर दे दिया 2 सेंटीमीटर, यानी कि two into ten power minus two metre. फिर आपसे कह रहा है calculate the linear charge density, यानी कि लैम्डा बताना है। तो किसी भी लाइन चार्ज के कारण मैंने बताया था आर दूरी पर अगर फील्ड निकालना है तो इसके लिए एक्सप्रेशन है बच्चों इक्वल टू क्या पढ़ा था आपने, one upon four pi epsilon naught two lambda upon r. तो इक्वल टू हो जाएगा nine into ten to the power nine, two into lambda upon r है two into ten power minus two. तो बच्चों ध्यान देंगे, टू से तो टू कट गया, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू रखो nine into ten to the power four और इधर nine into ten power nine और इंटू में लेमडा अपान में टेन पावर माइनस टू, इधर आकर के ये टू बन जाएगा, तो nine into ten power two और ये अपान में आ जाएगा nine into ten to the power nine equal to lambda. Nine से नाइन कट गया तो लेमडा इक्वल टू आ गया बच्चों टेन की power minus seven coulomb per metre, ठीक है बच्चों। तो ये आ जाता आंसर, गॉट दिस। अगला लास्ट प्रॉब्लम की बात कर लेते हैं। तो एक्सरसाइज प्रॉब्लम 1.24, ध्यान देना बच्चों, इसमें क्या कह रहा है, सॉरी ये था टू टू तो ये आ जाएगा टू थ्री, ठीक है। इसमें कह रहा है two large thin metal plates are parallel and close to each other, ऐसे दो मेटल प्लेट्स हैं एक दूसरे की पैरेलल हैं और क्लोज हैं, ठीक है। आपसे कह रहा है on their inner faces the plates have surface charge densities of opposite sign and of magnitude this, यानी कि ये पॉजिटिवली चार्ज है, ये निगेटिवली चार्ज है और surface charge density sigma one equal to sigma two equal to sigma equal to दे रखा बच्चों seventeen into ten power minus two, तो seventeen into ten power minus twenty two दे रखा है, कूलाम पर मीटर स्क्वायर दे रखा है, ठीक है। तो आपसे कह रहा है what is electric field E A part in the outer region of first plate, यानी कि यहाँ पर निकालना ए पार्ट में, बी पार्ट।